आज हम लोग करने जा रहे हैं set theory की एक्सरसाइज 1.3, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है make correct statement by filling in the symbol subset और not a subset in the blank spaces. अब इसमें सबसेट not a subset की डेफिनेशन अगर आपको पता है, अगर आपको नहीं पता तो आप जो है इंट्रोडक्शन की जो है वीडियो के अंदर आप इसको देख सकते हो, लेकिन अगर नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, हम यहाँ पर इसको एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। अब इसमें सबसेट का मतलब ये होता है कि अगर किसी सेट के सारे के सारे element as it is present है दूसरे सेट के अंदर, तो वो उसका एक सबसेट बन जाएगा। जैसे मान लो ए के सारे एलिमेंट प्रेजेंट हैं बी के अंदर, तो ए जो है बी का सबसेट बन जाएगा। लेकिन वाइस वर्सा यानी बी ए का सबसेट हो ऐसा जरूरी नहीं है। अगर इसकी भी सारी कंडीशन ये फुलफिल कर रहा है सबसेट होने के लिए तो ये बन जाएगा, otherwise it is a not a subset. तो इनका सिंबल जो होता है आपका, ये सिंबल होता है सबसेट का और ये not a subset का सिंबल होता है। जो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें जहां पर जरूरत पड़ेगी हम उसको एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। जैसे इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट 2 3 4। अब इसमें हमें ब्लैंक स्पेस भरना है। अब इसमें जैसे जो सिंबल होता है आपका जो है सबसेट लिखने, सेट लिखने के लिए, वही सिंबल हम यूज करते हैं इसको 2 3 4। ये एक सेट है रोस्टर फॉर्म में और इसमें ब्लैंक स्पेस है बीच में, हाँ, और दूसरा सेट जो है वो आपका 1 2 3 4 5। मान लो ये ए है, ये बी है। तो अब इसमें ए के सारे एलिमेंट 2 3 4 प्रेजेंट हैं आपके जो है 2 3 4 बी के अंदर, सपोज that जो सेकंड सेट है उसके अंदर प्रेजेंट है, तो ये क्या हो जाएगा, ये इसका एक सबसेट हो जाएगा। क्लियर है? अब इसका जो सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट क्या कह रहा है कि हमने सिंपल ये एक सेट है ए बी सी और जो दूसरा सेट आपके पास है बी सी और डी। अब इसमें सी ए यहां पर प्रेजेंट नहीं है, बी और सी प्रेजेंट है, बी और सी यहां पर प्रेजेंट है। हम्म, तो ये सेट आपका इसका सबसेट नहीं होगा। तो इसका सिंबल यहां पर फिल इन द ब्लैंक्स में आप क्या लिखोगे, not a subset. ठीक है, तो ये आपका यहां पर क्लियर हो गया कि अगर ए के सारे एलिमेंट अगर बी के अंदर प्रेजेंट है तो वो उसका सेट बनेगा, सबसेट बनेगा, otherwise it is not a subset. अब थर्ड पार्ट आपका क्या कह रहा है कि x such that x is a student of class 11th of your school. अब यहां पर जो तुम्हारा सेट की डेफिनेशन दी गई है वो आपका जो है सेट बिल्डर के फॉर्म में दी गई है। आप किसी भी फॉर्म लिख सकते हो, रोस्टर फॉर्म में भी और सेट बिल्डर फॉर्म में भी, किसी भी फॉर्म में सेट की डेफिनेशन आ सकती है। अब इसमें क्या कह रहा है कि x such that x is a student of class 11th of your school, यानी कि ये आपकी जो क्लास है उसके अंदर जितने भी आपके स्टूडेंट है उनका एक सेट है।
अब दूसरा आपका क्या कह रहा है, X such that X student of your school, यानी कि आपकी स्कूल के जितने भी स्टूडेंट हैं वो सारे के सारे स्टूडेंट इस सेट के अंदर प्रेजेंट हैं। तो जाहिर सी बात है आपके जो क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं वो आपके स्कूल के स्टूडेंट होंगे, तो ये इसका एक सबसेट बन जाएगा। तो इसमें आप इसको सेट बिल्डर में लिखा हुआ है आपका X such that X is a student of class eleventh, class eleventh in your school. ये आपका एक सेट है और ये जो है आपका जो सेकंड सब, सेकंड सेट है उसका सबसेट बन जाएगा, subset of X such that X student of your school. ठीक है, तो ये भी ये सेट है, ये भी सेट है। सबसेट के अंदर जो अगर ये इसका सबसेट है तो इसका मतलब ये नहीं कि इसकी प्रॉपर्टी कुछ कम होगी, इसकी प्रॉपर्टी एज इट इज वही होंगी जो सेट की प्रॉपर्टी होती है, और इसकी भी प्रॉपर्टी वही होंगी जो सेट की प्रॉपर्टी है, लेकिन इसके सारे के सारे एलिमेंट आपके एज इट इज प्रेजेंट है सेकेंड सेट के अंदर, तो ये इसका सबसेट बनेगा, otherwise it is not a subset. अब क्वेश्चन नंबर फोर हम इसको देखते हैं, पार्ट फोर इसका क्या कह रहा है, X such that X is a circle in the plane. हाँ, अब इसमें क्या है, X such that X, X is a circle in a plane. अब प्लेन के अंदर कोई आपका प्लेन है, एक्स वाई प्लेन है मान लीजिए ये, तो इसके अंदर कोई भी सर्किल है आपका वन यूनिट का, टू यूनिट का, कहीं भी आपका जो है सर्किल बने हुए हैं अलग अलग साइज के। अब जो दूसरा सेट कह रहा है कि X such that X is a circle in the same plane with radius one unit. अब यहाँ पर क्या है कि जो कंडीशन दी गई है कि जो सर्किल है वो खाली वन यूनिट के, वन यूनिट का मतलब ये हो गया वन सेंटीमीटर, वन मीटर, हाँ, वन मिलीमीटर, किसी भी फॉर्म में हो सकता है। तो ये तुम्हारा वन यूनिट के जो यहाँ पर सर्किल है, तो ये जाहिर सी बात है यहाँ पर वन यूनिट के सारे सर्किल जो फर्स्ट में प्रेजेंट हो सकते हैं, हम्म, अलग डिफरेंट डिफरेंट साइज के सर्किल प्रेजेंट है, लेकिन जो सेकंड सेट है उसके अंदर सिर्फ वन यूनिट का है, तो ये बड़ा ग्रुप हो गया और ये छोटा ग्रुप हो गया। हम्म, तो इसलिए ये आपका question I X such that X is a circle in the plane. अब इसमें हम क्या लिखेंगे, it is not a subset. हाँ, आप इसको यहां पर लिख लो, X such that X is a circle in the same plane, same plane with radius one unit, ठीक है, ये not a subset होगा। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर फाइव है, पार्ट फाइव है, x such that x is a triangle in a plane. अब इसमें क्या है कि इसमें ट्रायंगल की बात करी जा रही है और दूसरा सेट क्या है, x such that x is a rectangle in the plane. अब इसमें ट्रायंगल और रेक्टेंगल, आपके पास जो फर्स्ट सेट है वो आपका ट्रायंगल के फॉर्म में है। हम्म, जो सेकंड सेट की बात करी जा रही है उसमें क्या कह रहा है, it is a rectangle. तो रेक्टेंगल के अंदर ट्रायंगल आएँगे नहीं, तो रेक्टेंगल अपने आप में एक अलग सेट हो गया और ट्रायंगल आपके एक अलग सेट हो गया, यानी इसके मेंबर डिफरेंट है और ये मेंबर डिफरेंट है। तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, it is also not a subset. आप इसको not a subset लिख सकते हो। हम्म। नेक्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, पार्ट सिक्स क्या कह रहा है कि x such that x is an equilateral triangle. Equilateral triangle की डेफिनेशन क्या है कि जिसके सारे के सारे साइड्स बराबर हों वो आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है। और नेक्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, x such that x is a triangle in the same plane. अब इसमें इक्विलेटरल ट्रायंगल का मतलब ये हो गया कि आपका जो प्लेन है उसमें आपके सेम साइज के जो है, सेम यूनिट साइज के ये ट्रायंगल है। अब जो सेकंड सेट है x such that x is a triangle in the same plane. अब इसमें जो सेकंड डेफिनेशन है सेट की उसके अंदर कह रहा है कि सारे के सारे ट्रायंगल हर साइज के इक्विलेटरल भी हैं, आइसोसेलेस भी हैं, हम्म, तो इसमें सारे साइज के आपके ट्रायंगल हैं, तो इसलिए, इसलिए ये एक बड़ा सेट हो गया और इसके अंदर जो भी एलिमेंट है ये सारे के सारे एज it is इसके अंदर प्रेजेंट हो सकते हैं। तो ये भी तुम्हारा क्या है कि इसकी हम आंसर आपका क्या होगा, it is also a set, यानी कि एक्स सच that x, आप इसको यहाँ पर लिख सकते हो, इसकी डेफिनेशन पूरी कंप्लीट आपको लिखनी है एग्जाम में कि x such that x is a equilateral triangle, ये आपको पूरा लिखना है एग्जाम में। यहाँ पर हमने सिर्फ समझाने के लिए इसको बता दिए in a plane. It is a subset of x such that x is a triangle in the same plane. ठीक है, नेक्स्ट पार्ट आपका क्या कह रहा है, part number seven, x such that x is an even natural number. Natural number आपके कौन कौन से होते हैं, वन से स्टार्ट होकर के अप टू इन्फिनिटी जाते हैं। और इसमें क्या कर रहा है, इवन नेचुरल नंबर की बात कर रहा है, तो ये स्टार्ट हो जाएगा आपका इवन नेचुरल नंबर। अगर हम कहेंगे एन is equal to जो आपका सेट बनेगा वो two four six eight up to infinity. और इसमें क्या है, x such that x is an integer. Integer का जो स्पेस होता है वो नेचुरल नंबर से बड़ा होता है। इसमें आपका क्या होता है, माइनस इन्फिनिटी से लेकर के up to dash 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 minus two minus one zero one two three four up to infinity.
ये आपका जो है इंटीजर का स्पेस है। तो इसमें इसके जितने भी एलिमेंट हैं, आप अगर यहाँ पर ध्यान से देखो तो इसके जितने भी एलिमेंट हैं वो सारे के सारे प्रेजेंट हैं इंटीजर नंबर के अंदर। तो ये आपका आंसर ये भी क्या होगा कि ये भी आपका जो है एक सबसेट बन जाएगा, यानी इसका भी आंसर आपका क्या है, it is also a subset. X such that x is an even natural number. It is also subset of x such that x is an integer. तो ये यहाँ पर आपका जो है इवन नेचुरल नंबर का मतलब ये हो गया 2 4 6 8 अप टू इन्फिनिटी, और x such that x an integer का मतलब ये हो गया आपका माइनस इन्फिनिटी से लेकर के प्लस इन्फिनिटी तक इंटीजर नंबर, और इसके अंदर ये सारे के सारे नंबर इसके अंदर प्रेजेंट होंगे, तो इसलिए ये इसका एक सबसेट बन गया। लेकिन वाइस वर्सा इसका सबसेट नहीं होगा क्योंकि इसका ग्रुप बड़ा है, इसके एलिमेंट्स ज़्यादा है, इसके एलिमेंट कम है। हम्म, तो I hope question number 1 clear हो गया होगा।